अगला शिर्षक के रामकृष्ण परमहस जी के सद उपदेश का भगवत करपा, जिस परकार हजारों वर्ष के अंदेरे गर में एक दियासले की सीख घिस्ते ही उजला हो जाता है, उसी परकार जीवों के जन्म जन्वांत्र के पाप भी भगवान की एक ही क्रिपाद जिसे बांस, केला, अदी वे चंदन नहीं होते, इसी परकार जिनका मन पवित्र होता है, वे भगवत करपापा का उसी घड़ी सादू हो जाते हैं, किन्तु विशयासक्त, संसारी मनुश्य, सहज ही नहीं सुधरते, मेले कुचले रहना बालकों का स्वाबाविक गुण है, किन्तु माता पिता उनको मेले नहीं रहने देते, इसी परका जीव इस संसार में लिप्द होकर, कितना ही मलीन परंपिता, उन सब के शुद्र करने की योजना कर देता है